क्या आपको पता है केमिस्ट्री में सबसे हाइस्ट आबर्ड condomWorks क्यों मिलते हैं दोस्थों क्या आपको पता है सुख एक मिनिट का गुस्षा हमाया लिए कित्ता नुकसान दाइभ और सुख एक मिनिट के लिए हसी हमाया कित्ती फाइदमन हो सकती है अगर नहीं पता है तो वीडियो को एंट तक देख लिजिए सब पता चल ही जाएगा हेलो दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल जीनियस बड़ी में वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि इस वीडियो को एंट तक जरूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर करें और हाँ फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटा फट से चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ताकि ऐसी ही अमेजिंग और नॉलिजिबल वीडियो आप तक पहुँच सके दोस्तों क्या आपको पता है कैमिष्टी का सबसे हाइस प्राइज यानि नॉबल प्राइजिस क्यों दिये जाते हैं ये प्राइजिस अलफरिड नॉबल की याद में दिये जाते हैं इनका जन्म 21st October 1833 में Sweden के Stockholm शहर में हुआ इन्होंने 355 अविश्कार किये जिन में से डाइनमाइट इनका सबसे फेमस अविश्कार था Fact No.2 दोस्तों हमारे पेट में Hydrochloric Acid यानी HCL होता है मगर क्या आपको पता है कि ये इतना powerful होता है कि ये stainless steel जिया फ्रेंट्स stainless steel को भी पिगला सकता है मगर आपके दिम्याक में ये question तो जरूर आए होगा ये हमारे stomach यानी हमारे पेट को कुछ नौकसान क्यों नहीं पहुचाता है ये इसलिए होता है कि हमारे पेट में secret होने वाले mucus जिया फ्रेंट्स mucus नाम के enzyme की वज़े से ये enzyme हमारे stomach की inner lining को cover कर लेता है और HCL जैसे खतरनाक acid से हमारे stomach को protect करता है Fact number 3 दोस्तों गुसा तो हम सबको कभी न कभी आही जाता है मगर क्या आपको पता है सिर्फ एक मिनिट का गुसा जिया फ्रेंट्स सिर्फ एक मिनिट का गुसा 5 से 6 गंटे के लिए हमारे immune system को weak कर सकता है और क्या आपको पता है कि सिर्फ एक मिनिट के लिए हसना जिहां फ्रेंड सिर्फ एक मिनिट के लिए हसना हमारी इम्मिन सिस्टम को 24 आवर्स यानि पूरे एक दिन के लिए बूस्ट कर सकता है इसलिए बी हैपी और इसी फैक्ट पर एक लाइक तो बनता है तो प्लीज इस जुडियो को लाइक कर दीजे फैक्ट नुमब फूर्ट दोस्तों आप अपने वजन से कितने गुणा ज़दा वजन उठा सकते हो एक गुणा या फिर दो गुणा गुणा तुस्तों ये फैक्ट सुनने के बाद डैफिनिटलः आपको इंडियन होने पर गर्भ होगा क्योंकि friends क्या आपको पता है कि 18th century से पहले सिर्फ इंडिया ही एक ऐसी country थी जहांपर diamond पाया जाता था So be prouded तो friends यही थी मेरी वीडियो I hope आपको इस वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी और आपको इस वीडियो से कुछ न कुछ नया सीखने को जरूर मिला होगा तो friends अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी और आपने कुछ नया सीखा इस वीडियो से तो friends इस वीडियो को लाइक कर दीजे और हाँ फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को अभी तक सब्स्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्स्राइब कर दीजे ताकि ऐसी, अमेजिंग और नौलिजबल वीडियो आप तक पहुत सकें